Hello and very good evening बच्चा लोग, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हनी कुमार शर्मा, आप सभी का लॉजिकल रीजनिंग मेंटर, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं CUET Adda247 के चैनल पर। सो, कैसे हैं सभी लोग? सो, आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल, राधे राधे, जय श्री कृष्णा, जय श्री राम। कैसे हैं सभी लोग? Good evening Manisha, very good evening. Good evening ji Tauseef ji, very good evening. Good evening V ji, Roy Gunja ji, good evening. CUET aspirant ji, good evening. Manisha Sharma ji, good evening. Khushi Kumari ji, good evening. Komal Malhotra, Nida, hello बेटा Nida. Manisha Sharma ji, good evening. Kashish Verma ji, good evening. Tanya, Urvashi Chaudhary, तो आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। यस, जय हिंद जी, जय हिंद। <clears throat> प्रणाम जी गुरुजी। अच्छा अजीत शर्मा बोल रहे हैं, प्रणाम जी, प्रणाम अजीत, प्रणाम जी। हेलो, वेरी गुड इवनिंग, कैसे हैं सभी लोग? यस, अब देखो सबसे पहला क्वेश्चन क्या होता है अपनी क्लास का, तुम समझ गए ना, समझ समझ गए ना सारे लोग। सबसे पहला क्वेश्चन क्या है? थम्स अप कर दो, हाँ या ना, हाँ या ना। एकदम बढ़िया बा सौरभ, एकदम बढ़िया बा, ठीक बा, ठीक बा, चलो हाँ या ना। गुड इवनिंग सान स्नेहा बेटा, गुड इवनिंग निदा, स्नेहा, कोमल, तौसीफ जी। अच्छा कल रात में लाइव आए थे आप विवेक सर के साथ? जी बिल्कुल, मैं लाइव आया था विवेक सर के साथ में। यस, ऑडियो वीडियो सब एकदम परफेक्टली मैच्ड है, जल्दी से बता दो, जल्दी से बता दो। सर सिर्फ गुंजा बोलिए। ओके श्योर श्योर गुंजा बेटा, चलो ठीक है, ठीक है, आज मज़ा आ गया, आज एक बार में सब कुछ सही हो गया, चलो ठीक है, आज कोई गड़बड़ नहीं है, ठीक है। चलिए चलिए <clears throat> तो बच्चा लोग देखिए, सबसे पहले आप सभी के लिए गुड न्यूज़ है कि आप सभी के लिए जो सेवेंटी फोर्थ आपका जो ग्रैंड रिपब्लिक डे है उसकी सेल है। क्या सेल है? आपका जो भी प्रोडक्ट है, आपके जो भी प्रोडक्ट है सभी पे आपको मिल रहा है ट्वेंटी परसेंट का भारी डिस्काउंट। आपके जितने भी प्रोडक्ट्स हैं CUET से रिलेटेड, यूजी से, पीजी से रिलेटेड, सभी पे आपको मिल रहा है ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट, यानी कि बहुत ज़्यादा डिस्काउंट आप सभी को मिल रहा है अपने कोर्सेज पर। तो आप कोड यूज़ कीजिए Y six nine five, Y six nine five S, और आप जल्दी से जाके अपना जो भी प्रोडक्ट है उसे परचेज कर लीजिए। आपके जो जो प्रोडक्ट है सभी पे आपको मिल रहा है ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूं एक बार कि जो पहले आपका डिस्काउंट आपको जितना पड़ रहा था, जो पहले डिस्काउंट जितना पड़ रहा था उस पर आपको और ज़्यादा डिस्काउंट पड़ रहा है। जैसे कि हम लोग देख लेते हैं एक बार, देख लेते हैं। आ, यहाँ पे देखिए आपका <clears throat> आपको जाना है कहाँ पे, ऑल कोर्सेज में, और जब यहाँ पे ऑल कोर्सेज में जाके आपको कहाँ जाना है, अंडर ग्रेडेड एंट्रेंस एग्जाम में आप चूज करेंगे CUET.
अगर आपको महापैक परचेज करना है, आपको लेना है महापैक, तो बेटा महापैक अगर आपको बुक्स के साथ चाहिए, बुक्स के साथ अगर महापैक चाहिए तो देखिए अभी जो यहाँ पे फी दिखा रहा है eight three nine nine, eight three nine nine, जब आप कोड लगाएंगे, कोड क्या लगाना है आपको, Y six nine five S, Y six nine five S, Y six nine five S. जब आप ये कोड लगाएंगे बेटा तो ये पूरा कोर्स आपको देखो अब कितने में पड़ रहा है। यहाँ पे पहले आपको चौदह सौ रुपये का डिस्काउंट था, लेकिन अभी जो डिस्काउंट पड़ रहा है वो कितने का पड़ रहा है, सोलह सौ उन्यासी रुपये का। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जो डिस्काउंट पड़ रहा है सोलह सौ उन्यासी रुपये का पड़ रहा है। आपको कोड यूज करना है वाई सिक्स नाइन फाइव, यानी कि यहाँ पे आपका जो आप डिस्काउंट है वो कितना पड़ रहा है, ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट पड़ रहा है, ट्वेंटी परसेंट का। हमारा कोड क्या है, वाई सिक्स नाइन फाइव एस। तो जल्दी से जाइए, ये ऑफर जो है लिमिटेड टाइम के लिए है और अपनी सीट को क्या कर लीजिए, फिक्स कर लीजिए पेड बैच के अंदर। अगर आपको लेना है, क्या आपको खरीदना है कि सर मेरे को तो पीजी का बैच चाहिए, मेरे को तो पीजी का बैच चाहिए, तो बेटा पीजी का बैच भी है यहाँ पे, पीजी का बैच है पोस्ट ग्रेड का। आपका दक्ष टू पॉइंट ओ बैच जो है वो भी लॉन्च हो चुका है, दक्ष टू पॉइंट ओ बैच। यहाँ पे इसका फी कितना है, तीन हज़ार चार सौ निन्यानवे आप सभी को दिखाई दे रहा है। लेकिन जब आप जाएंगे बाय नाउ पर, जब आप जाएंगे बाय नाउ पर, तो बाय नाउ पर जाके आप जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको कूपन कोड अप्लाई करना है, क्या, Y six nine, Y six nine five S. जब आप ये कूपन कोड अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे भी देखो अब ये कोर्स आपका कितने में पड़ रहा है, टू सेवन नाइन नाइन में। ये पूरा कोर्स आपको पड़ेगा टू सेवन नाइन नाइन में, यानी कि यहाँ पे ट्वेंटी वन परसेंट ऑफ मिल रहा है। पीजी में तो और भी ज़्यादा ट्वेंटी वन परसेंट आपको ऑफ मिल रहा है। तो जल्दी से जाके अपनी सीट एनरोल कीजिए। कोड क्या यूज़ करना है, वाई सिक्स नाइन फाइव एस। जल्दी से अपना सीट जो है एनरोल कर लीजिए। सात सौ रुपये का यहाँ पे डिस्काउंट मिल रहा है। और जो बच्चे सिर्फ जीटी के लिए पढ़ना चाहते हैं, जो बच्चे सिर्फ जीटी के लिए पढ़ना चाहते हैं, सिर्फ और सिर्फ जीटी के लिए तैयारी करनी है, तो देखो उनके लिए भी यहाँ पे ऑफर है। क्या कि आप जाएंगे अंडर ग्रेड एंट्रेंस एग्जाम में और आपको यहाँ पे लैंग्वेज और जनरल टेस्ट जब आप चूज करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपके दो बैच है, निपुण और आ, समर्थ प्लस बैच। तो समर्थ प्लस बैच जो है अभी स्टार्ट हुआ है दस जनवरी से। तो अगर आपको इस बैच में आपको अपने आप को एनरोल करना है तो इस बैच में एनरोल करने के लिए आपको कहाँ पे जाना है, बाय नाउ पर। डिटेल्स में डेली के बारे में बताता हूँ आप लोगों को। तो यहाँ पे देखिए आपको कोड यूज करना है वाई सिक्स नाइन फाइव एस। जब आप ये कोड अप्लाई करेंगे, जब आप ये कोड अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे आपको कितना डिस्काउंट मिल रहा है। देखो पहले ये बैच आपको पड़ रहा था अड़तीस सौ समथिंग का, तो यहाँ पे भी आपको मिल रहा है ट्वेंटी वन परसेंट का ऑफ। तो बेटा ट्वेंटी परसेंट ऑफ, यानी कि ये बैच जो था तैंतालीस सौ रुपये का बैच आपको पड़ रहा है चौंतीस सौ उनतालीस रुपये में। तो जल्दी से जाइए और अपने आप को रजिस्टर कर लीजिए। Y six nine five S ये कोड आप लोग यूज कीजिए और आपको मिलेगा मैक्सिमम डिस्काउंट। और ये जो ऑफर है हमारा लिमिटेड टाइम के लिए, ऑफर जो है लिमिटेड टाइम के लिए, तो अपनी जो सीट है जल्दी से जाके आज रात में ही एनरोल कीजिए, कोड यूज कीजिए वाई सिक्स नाइन फाइव एस। चलिए तो देखिए ये तो था सारा आपके कोर्स के बारे में, आपके कोर्स के बारे में। अब हम आते हैं मुद्दे की बात पे, अब हम आ जाते हैं मुद्दे की बात पे। तो देखिए आज की हमारी जो क्लास होने वाली है किसके ऊपर होने वाली है, एनालॉजी के ऊपर। आज की क्लास किसके ऊपर होने वाली है, एनालॉजी के ऊपर। एनालॉजी यानी कि इसको हिंदी में क्या बोला जाता है, हिंदी में एनालॉजी को बोला जाता है सादृश्यता, हिंदी में इसे बोला जाता है सादृश्यता।
यस एवरीवन, हिंदी में इसे बोलेंगे सादृश्यता, सादृश्यता हिंदी में बोलेंगे हम इसे सादृश्यता। अब यहां पे क्या होता है, यहां पे क्या होता है, फर्स्ट वन का रिलेशन होता है सेकंड वन के साथ आपको निकालना है। आज जस्ट हम लोग कर रहे हैं क्वेश्चन, आज हम लोग करेंगे क्वेश्चन। हाँ बेटा, आप बुक्स भी परचेज कर सकते हैं, आप स्टोर पे जाइए भी आप सिर्फ बुक्स भी परचेज कर सकते हैं, तो वहां पे आपको सारी बुक्स भी मिल जाएंगी। वहां पे भी आपको मिलेगा ट्वेंटी परसेंट ऑफ का कूपन लगाइए आप, कोड आपको पता है Y six nine five S, ये आपको कोड यूज करना है, तो आप जल्दी से जाके कोड लगा के अपनी सीट फिक्स कर लीजिए, ठीक है। चलिए अब देखिए पहला क्वेश्चन है आप सभी के सामने, question number one. Question number one, उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे शब्द से उसी प्रकार संबंधित है जैसे दूसरा शब्द पहले शब्द से संबंधित होगा। हाँ जी, क्या होगा यहां पे correct answer? Yes everyone, mice का संबंध किससे है? माउस का संबंध है माइस से, माउस का संबंध है माइस से, तो डेटम का संबंध किससे हो जाएगा? हाँ जी, डेटम का संबंध किससे हो जाएगा? ठीक है, सी सी माउस का संबंध है माइस से, तो डेटम का जो संबंध होगा किससे हो जाएगा? या सिंगुलर और प्लूरल। वेरी गुड खुशी कुमारी, बहुत अच्छे बेटा खुशी कुमारी, वेरी गुड, बहुत अच्छे, एकदम सही पकड़े, एकदम सही पकड़े। तो क्या होगा यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर? देखते हैं कितने बच्चे सही आंसर करते हैं। देखिए माउस का जो प्लूरल है, माउस का प्लूरल क्या है? माउस का प्लूरल क्या होता है बेटा लोग? माउस का प्लूरल जो होगा वो क्या होगा यहाँ पे? माइस होगा। माउस का प्लूरल क्या होता है? माइस होता है। तो डेटम्स का जो प्लूरल होगा, डेटम का जो प्लूरल होगा वो क्या हो जाएगा? जल्दी से बता देंगे क्या हो जाएगा। तो डेटम का जो प्लूरल होता है वो क्या होता है? डेटा होता है, डेटा, ना कि डेटम्स होगा, डेटा होगा। इसका जो प्लूरल होगा वो क्या होता है? डेटा होता है, ना कि डेटम होगा, डेटम्स होगा। तो यहां पे करेक्ट आंसर क्या आएगा? बी आएगा, सी नहीं आएगा, डेटा होगा। यस, मीनल माहेश्वरी का आंसर आ चुका है data, B will be our correct answer. Yes, Zoha Chauhan एकदम सही आंसर किया, जोया चौहान ने। बी जो होगा हमारा क्या होगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा। आत्माराम जी हेलो बेटा, good evening, good evening. Iqbal Shah ji good evening. तो जितने बच्चे सी आंसर कर रहे थे सभी का डेटम्स करेक्ट आंसर नहीं है, ये रॉन्ग आंसर है। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? डेटा। डेटम का जो प्लूरल होता है वो क्या होता है? डेटा होता है, ना कि डेटम्स होगा, डेटम्स होगा, ठीक है। तो बी जो होगा हमारा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। तो मीनल बेटा वेरी गुड, बहुत अच्छे, लाजवाब, शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद, बहुत अच्छे बेटा लोग, ठीक है। क्लियर, क्लियर हुआ? चलो आगे चलते हैं, आगे बड़े कॉन्फिडेंस में आ गए थे। अब देखिए ऐसे ही फॉर्मूले, फॉर्मूले का जो रिलेशन है वो किससे है? फॉर्मूला से है। तो सिलेबी का वही रिलेशन किससे होगा? अब वही यहां पे किसका रिलेशन चल रहा है? सिंगुलर का रिलेशन चल रहा है, सिंगुलर। अब देखिए फॉर्मूले का रिलेशन क्या है? फॉर्मूला से। तो फॉर्मूले का सिंगुलर क्या होगा? फॉर्मूला होगा। तो सिलेबी का सिंगल क्या हो जाएगा? सिलेबी का सिंगल क्या हो जाएगा? सिंगुलर वर्ड जो होगा सिलेबी का वो क्या हो जाएगा? गुड इवनिंग हर्ष बेटा, वेरी गुड इवनिंग।
तो जल्दी से बताएंगे यहां पे क्या करेक्ट करेक्ट आंसर होगा। गुरविंदर बोल रहे हैं सर वीडियो ऑडियो मैच नहीं कर रही। बेटा सारे बच्चे पहले ही थम्स अप कर चुके हैं कि सर आपका ऑडियो वीडियो एकदम अच्छे से मैच कर रहा है। तो सिलेबी का जो संबंध होगा, देखिए फॉर्मूले का F O R M U L A E, इसका जो सिंगुलर होगा, सिंगुलर इसका क्या हो जाएगा, एक वचन क्या हो जाएगा इसका, एक वचन क्या हो जाएगा, फॉर्मूला हो जाएगा, फॉर्मूला, ठीक है। अब यहां पे इसी तरह से सिलेबी का सिंगुलर क्या होगा, सिलेबी का सिंगुलर क्या हो जाएगा, सिलेबस हो जाएगा, syllabus, S Y L L A B U S, that will be our correct answer. तो यहां पे करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा, सी आ जाएगा। तो जितना कि मैं कमेंट सेक्शन में देख पा रहा हूं सभी बच्चों ने आंसर किया है सी, तो सी सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा। Atmaram ji good evening, very good evening बेटा। चलिए हाँ जी, अब देखिए वॉल्व्स का रिलेशन है पैक से, वॉल्व्स का रिलेशन किससे है, पैक से, तो टीचर्स का वही रिलेशन किससे होगा। हाँ जी, वॉल्व्स का क्या होता है, पैक, पैक का मतलब ग्रुप, पैक का मतलब क्या हो गया, group, group of wolves, wolves का मतलब क्या होता है, भेड़िए। तो ग्रुप का मतलब क्या, यहां पे क्या है, वॉल्व्स, वॉल्व्स का क्या होता है, पैक, पैक, वॉल्व्स का मतलब होता है भेड़िए। तो टीचर्स का क्या होगा, गैलेक्सी, फ्लॉक, फैकल्टी, प्रोफेसर। यहां पे करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा, यहां पे करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा बेटा, सब कुछ मैच हो रहा है, एकदम अच्छे से मैच हो रहा है। जेबम आंसर, ऑडियो वीडियो मैच नहीं कर रहा है। चलिए बहुत अच्छे, खुशी कुमारी का आंसर आ चुका है डी, अरुण अनस खान का आंसर आ चुका है डी, वंदना का आंसर आ चुका है डी, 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 डी। तो यहां पे जितना मैं देख पा रहा हूं सारे बच्चे आंसर क्या कर रहे हैं, डी कर रहे हैं। सभी बच्चे आंसर क्या कर रहे हैं, डी कर रहे हैं। कि वॉल्व्स का रिलेशन किससे है, पैक से, यानी कि भेड़ियों का जो ग्रुप होगा उसको क्या बोलेंगे, पैक बोलेंगे। तो टीचर्स का जो ग्रुप बनेगा वो क्या बनेगा, फैकल्टी बनेगा। टीचर्स का ग्रुप क्या बनेगा बच्चा लोग, फैकल्टी बन जाएगा। तो ऑप्शन डी जो होगा हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। Option D will be our correct answer. Option D जो होगा यहां पे क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो जितने बच्चों ने आंसर किया है डी, सभी का आंसर क्या है, एकदम सही और सटीक आंसर है। चलिए आगे चलते हैं। हाँ जी, कार्डियोलॉजिस्ट, कार्डियोलॉजिस्ट का रिलेशन है हार्ट से, यानी कि हृदय रोग विशेषज्ञ का संबंध किससे है, हृदय से है। तो उसी तरह से न्यूरोलॉजिस्ट का रिलेशन किससे हो जाएगा, न्यूरॉन्स से, ईयर यानी कि कान से, नोज यानी कि नाक से, ब्रेन यानी कि मस्तिष्क से। यहां पे क्या हो जाएगा correct answer. Audio video match नहीं कर रही है कि एक सेकंड रुक जाओ, अभी हो जाएगा, अभी इसको रिजॉल्व कर देते हैं, अभी इसको रिजॉल्व कर देते हैं, ठीक है, अभी रिजॉल्व करते हैं, दो मिनट रुक जाओ बस, दो मिनट दो, अभी मैच कर जाएगा। यस, दो मिनट दो, दो मिनट दो, अभी हो जाएगा, अभी सही हो जाएगा। यस, अब देखिए कार्डियोलॉजिस्ट का रिलेशन किससे है, हार्ट से, तो न्यूरोलॉजिस्ट का वही रिलेशन किससे होगा, यस, न्यूरोलॉजिस्ट का सेम रिलेशन किससे हो जाएगा, क्या होगा यहां पे करेक्ट आंसर, क्या होगा करेक्ट आंसर, ऑडियो वीडियो क्या हो जाएगा यहां पे हमारा करेक्ट आंसर, एवरीवन, यस जल्दी से बता देंगे क्या होगा यहां पे हमारा करेक्ट आंसर। शाबाश बच्चा लोग, क्या होगा यहां पे करेक्ट आंसर। तो देखिए कार्डियोलॉजिस्ट कौन होता है, हृदय रोग विशेषज्ञ। हृदय रोग विशेषज्ञ किसकी जो बीमारी है वो हृदय की बीमारी को, यस बच्चा लोग, आपको सभी को अभी आवाज आ रही है, अभी ऑडियो वीडियो एकदम अच्छे से मैच हो रहा है। शाबाश बच्चा लोग, अभी जल्दी से कमेंट करके बता देंगे ऑडियो वीडियो मैच हो रहा है, यहाँ पे थम्स अप कर देंगे, चैट में थम्स अप कर देंगे। अगर ऑडियो वीडियो मैच हो रहा है तो जल्दी से सभी लोग क्या कर देंगे, थम्स अप कर देंगे। Yes everybody, everybody give a thumbs up in the chat box. Audio video match हो रहा है, ओके चलो, thank you very much, thank you, thank you very much. अब एकदम सब डिफरेंट है, अब कुछ भी डिफरेंट नहीं है, सब एकदम एकदम अच्छा है, परफेक्ट है। तो देखिए कार्डियोलॉजिस्ट का रिलेशन किससे है, हार्ट से। तो न्यूरोलॉजिस्ट यानी कि किससे रिलेशन, आपके ब्रेन से रिलेशन होगा, ब्रेन से। मस्तिष्क रोग विभाग जो होगा, न्यूरोलॉजी क्या होता है बेटा, study of your brain, study of your brain, ठीक है। यानी कि आपके जो ब्रेन का जो भी इलाज करेगा वो कौन करेगा, न्यूरोलॉजिस्ट होगा। तो यहां पे डी जो होगा हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। Option D will be our correct answer, ठीक है। ए नहीं होगा, न्यूरॉन्स नहीं होगा बेटा, न्यूरॉन्स नहीं होगा, option D will be correct answer. अच्छा, न्यूरोलॉजिस्ट में न्यूरो आ रहा है तो इसलिए तुम्हें न्यूरॉन्स आंसर लग रहा है। वाह मेरे लाडलो, वाह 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 वाह। चलो अगला क्वेश्चन नंबर पांच, क्वेश्चन नंबर पांच, चार सौ चौरासी का रिलेशन है बाईस से, तो चार हजार छियानवे का वही रिलेशन किससे हो जाएगा? हाँ जी, चार सौ चौरासी का रिलेशन है बाईस से, तो चार हजार छियानवे का वही रिलेशन किससे हो जाएगा? वाह मेरे लाडलो वाह, मतलब न्यूरोलॉजिस्ट में न्यूरो दिख रहा है तो न्यूरॉन्स आंसर कर रहे हो, बहुत सही बहुत सही। मतलब देश का भविष्य जो है अच्छे हाथों में है ना, बहुत सही बेटा लोग, बहुत सही। हमें तो लगता था कि तुम लोग तीस मार खाओ, पर तुम तो चालीस मार खाओ। हम तो सोचते थे कि तुम लोग सिर्फ तीस मार खाओ, तुम तो चालीस मार खा निकले सारे। हाँ जी, <coughs> फोर एट्टी फोर का रिलेशन किससे है यहाँ पे, फोर एटी फोर का रिलेशन किससे है यहाँ पे, ट्वेंटी टू से। तो यहाँ पे चार हजार छियानवे का रिलेशन किससे हो जाएगा? तो यहाँ पे देखिए, अब देखिए ट्वेंटी टू का स्क्वायर कितना होता है बेटा, ट्वेंटी टू का स्क्वायर कितना होता है, फोर एटी फोर, यानी कि यहाँ पे ये ट्वेंटी टू का स्क्वायर है, तो चार हजार छियानवे किसका स्क्वायर होता है बेटा, सिक्सटी फोर का जब स्क्वायर करेंगे, सिक्सटी फोर का जब स्क्वायर करते हैं तो क्या मिल जाता है, चार हजार छियानवे मिल जाता है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर आ जाएगा क्या आ जाएगा हमारा, ऑप्शन बी। ऑप्शन बी जो होगा यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, एकदम सही और सटीक आंसर हो जाएगा। Option B will be our correct answer. Option B जो होगा यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा, एकदम सही और सटीक आंसर हो जाएगा। ओके बच्चा लोग, क्लियर हुआ, क्लियर हुआ सभी को, ठीक है। <clears throat> चलेंगे क्वेश्चन नंबर छह पर। हाँ जी, क्वेश्चन नंबर छह। अब देखिए एस्ट्रोनॉमी, एस्ट्रोनॉमी, एस्ट्रोनॉमी का रिलेशन है स्टार्स से, खगोल, खगोल, हाँ जी, एस्ट्रोनॉमी का रिलेशन है स्टार्स से, तो एग्रोनॉमी का रिलेशन किससे हो जाएगा? हाँ जी, एग्रोनॉमी का रिलेशन किससे होगा, फर्टिलाइजर से, पेस्टिसाइड से, क्रॉप्स यानी कि फसल से, पल्स यानी कि दाल से। जल्दी से बता दो, ये भी इजी क्वेश्चन है, ये भी इजी क्वेश्चन है। यहां पे क्या हो जाएगा, यहां पे क्या होगा करेक्ट आंसर? यस, एग्रोनॉमी क्या होता है, स्टडी ऑफ किसकी होती है, किसकी स्टडी होती है? स्टार्स की। तो एग्रोनॉमी क्या होगा? एग्रोनॉमी क्या होता है? स्टडी ऑफ क्रॉप्स होगा, स्टडी ऑफ क्रॉप्स होगा, पेस्टिसाइड्स नहीं होगा, पेस्टिसाइड्स नहीं होगा मेरे लाडलो। पेस्टिसाइड क्या होता है? दवाइयां होती हैं जो खेत में फसलों में डाली जाती हैं, जो फसलों में डाली जाती है, पेस्टिसाइड्स वो होते हैं हमारे। अब देखो यहां पे आंसर क्या आ जाएगा? क्रॉप्स आ जाएगा, crops. Option C will be our correct answer. Option C जो होगा वो क्या हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे, सी क्रॉप्स। एग्रोनॉमी तो बहुत कॉमन वर्ड है, ये तो आप सभी ने सुना होगा। एग्रोनॉमी बहुत कॉमन वर्ड है, आप सभी ने सुना होगा, जरूर सुना होगा। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा हमारा? ऑप्शन सी आ जाएगा, crops will be our correct answer. Crops क्या होगा? एकदम सही और सटीक आंसर हो जाएगा। ठीक है बच्चा लोग, क्रॉप, यस वेरी गुड। चलेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन पर। हाँ जी, अब देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है, eight ratio five seven six, eight ratio five seven six. तो यहां पे आपको बताना है थर्टीन का जो रिलेशन होगा, थर्टीन का रिलेशन किसके साथ हो जाएगा, जल्दी से बताएंगे। यदि आठ का रिलेशन है पाँच सौ छिहत्तर के साथ में, तो तेरह का वही रिलेशन किसके साथ हो जाएगा? शाबाश बच्चा लोग, क्या होगा यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर, क्या होगा हमारा करेक्ट आंसर एवरीवन, क्या होगा यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर? शाबाश बच्चा लोग, क्या होगा यहाँ पे हमारा correct answer? Yes yes, pesticide क्या होते हैं बेटा? जो इंसेक्ट, जो कीड़े मकोड़े होते हैं, जो फसल को बर्बाद करते हैं, उनको मारने के लिए हम क्या करते हैं? पेस्टिसाइड का स्प्रे करते हैं, ठीक है। लेकिन एग्रोनॉमी क्या होता है? Study of crops, study of crops, फसलों का अध्ययन करना क्या होता है? एग्रोनॉमी होता है यहाँ पे। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? यदि आठ का रिलेशन है पाँच सौ छिहत्तर से, तो तेरह का वही रिलेशन किससे हो जाएगा? थर्टीन का रिलेशन वही किससे हो जाएगा? ठीक है, थर्टीन का वही रिलेशन किससे होगा? तो देखिए यहाँ पे मेरे पास आंसर आ रहा है सी, और जितने भी बच्चे सी आंसर कर रहे हैं सभी का आंसर क्या है? एकदम करेक्ट है। जितने भी बच्चे सी आंसर कर रहे हैं सभी का आंसर क्या है? एकदम सही और सटीक आंसर है, सटीक आंसर। चलिए धनिया पुदीना भी आ चुके हैं। हेलो धनिया पुदीना। तो देखिए यहाँ पे हमने क्या किया, यहाँ पे हमने क्या किया, हमने आठ का स्क्वायर किया। आठ का स्क्वायर कितना हो गया बेटा? आठ का स्क्वायर कितना हो गया? चौंसठ। और चौंसठ को मैंने नौ से मल्टीप्लाई किया, तो चौंसठ को जब मैंने नौ से मल्टीप्लाई किया तो कितना आ गया? पाँच सौ छिहत्तर आ गया, ठीक है। इसी तरह से हमने क्या किया, थर्टीन का स्क्वायर किया, कितना आ गया? वन सिक्सटी नाइन आ गया। और वन सिक्सटी नाइन को जब हम फोर्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे, फोर्टीन नाइन जा कितना हो गया? एक सौ छब्बीस, बारह बचा, चौदह छिकी चौरासी, चौरासी और बारह कितना हो गया? छियानवे, यानी कि बारह बचा आपका, नौ बचा, चौदह एकम चौदह और नौ कितना हो गया? तेईस, टू थ्री सिक्स सिक्स। ये हमारा क्या आ जाएगा? करेक्ट आंसर आ जाएगा। इसी तरीके से किया सभी ने, हाँ जी, इसी तरीके से बनाया सभी ने। हमने क्या किया, एट का स्क्वायर किया, सिक्सटी फोर आ गया, इंटू नाइन कर दिया, कितना आ गया? पाँच सौ छिहत्तर आ गया। फिर हमने थर्टीन का स्क्वायर किया, थर्टीन का स्क्वायर कितना आ गया? वन सिक्सटी नाइन आ गया। और इसको जब हम चौदह से मल्टीप्लाई करेंगे तो कैसे हो जाएगा हमारा? टू थ्री सिक्स सिक्स। सभी ने सेम अप्रोच लगाया।
सभी ने सेम अप्रोच लगाया, ठीक है। चलो अगर आप 8 का क्यूब भी करोगे, अगर आप 8 का क्यूब भी करोगे तो भी कितना आएगा 512, और उसमें भी आप इसको ऐसे भी कर सकते हो, देखो 8 का क्यूब कितना आएगा 512, और उसमें भी आप कितना ऐड कर दो 64 ऐड कर दो, आपका यही आएगा। और यहाँ पे 13 का क्यूब कितना होगा, 13 का क्यूब होता है 2197, और इसमें आप कितना ऐड कर दोगे, कितना ऐड कर दोगे 169 ऐड करोगे तो भी आंसर कितना आएगा, यही आएगा। दो तरीके से आप इस क्वेश्चन को बना सकते हो, सेम आंसर आ जाएगा, सेम आंसर आ जाएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर आठ, क्वेश्चन नंबर आठ, हाँ जी, ग्रेप का रिलेशन है फ्रूट के साथ में, अंगूर का रिलेशन किससे है, फल से। अंगूर का रिलेशन किससे है, फल से। ग्रेप यानी कि अंगूर, अंगूर का रिलेशन किससे है, फल से। तो टर्मरिक क्या होता है बेटा, हल्दी। टर्मरिक क्या होता है, हल्दी। हल्दी का वही रिलेशन किसके साथ हो जाएगा, वेजिटेबल यानी कि सब्जी, डेट्स यानी कि आपके जो भी डेट्स वगैरह खजूर वगैरह जो होते हैं, स्पीसीज मसाले और सीरियल्स। क्या होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर, यस एवरीवन, क्या होगा यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर। तो देखिए ग्रेप क्या एक फ्रूट है और टर्मरिक क्या होगा, टर्मरिक क्या होता है, टर्मरिक क्या होता है बेटा, हल्दी क्या होती है, मसाले होते हैं, मसाले होते हैं। डेली मम्मी भी खाना बनाते टाइम क्या डालती है खाने में, सब्जी बनाते टाइम क्या डालती है, हल्दी डालती है। एंड हल्दी is very good for your health. तो संडे हो या मंडे डेली खाओ हल्दी, ठीक है। अब यहाँ पे ऐसा मत बोलना मेरे को करेक्ट मत करना सर अंडे होंगे, नहीं, संडे हो या मंडे डेली खाओ हल्दी। तो ऑप्शन सी जो होगा हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, स्पाइसेस यानी कि मसाले। स्पाइस का मतलब क्या होता है, मसाले होते हैं आपके, मसाले, मसाले, ठीक है बच्चा लोग। तो जब ग्रेप आपका फ्रूट है तो टर्मरिक क्या है आपके, मसाले हैं, मसाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा, C, option C is our correct answer, option C is our correct answer. चलेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन पर। हाँ जी, अगला प्रश्न question number nine, question number nine. अब ये कौन है, ले लो पुदीना। मैं फिर देखो फिर तुम वही कर रहे हो, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन है, चार का रिलेशन किससे है, अस्सी से। चार का रिलेशन किससे है, अस्सी से। तो बताएंगे नाइन का वही रिलेशन किससे होगा। चार का रिलेशन है एटी से, तो नाइन का वही सेम रिलेशन किससे हो जाएगा, जल्दी से बताएंगे। धनिया पुदीना बोल रहे हैं सर डायग्राम नहीं जचा। अरे भैया सब जच जाता है, हमारी क्लास में सब जमता है, तुम टेंशन ना लो, तुम टेंशन ना लो, सब जमेगा। अच्छा तुम हुजाइफा हो, धनिया पुदीना बोल रहे हैं, अच्छा अरे ओके ओके, धनिया पुदीना, वाह वाह वाह, मेरे धनिया पुदीने, मेरे लौकी, मेरे रायते। <laughs> चलिए क्या होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर एवरीवन, यस, तो यहाँ पे आंसर आने लगा है मेरे पास में बी, बी और डी आंसर कर रहे हैं बच्चे लोग, क्या आंसर कर रहे हैं, बी और डी, बी और डी। चलिए चलिए अब देखो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा हमारा, यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा, अब देखो बेटा चार का स्क्वायर कितना हो रहा है, चार का स्क्वायर कितना हो रहा है हमारे पास में, या फिर चार का क्यूब कर दें, चार का क्यूब, चार का क्यूब कितना हो गया सोलह, सोलह हो गया और चौंसठ हो गया, चार का क्यूब कितना हो गया चौंसठ हो गया, और इसमें चार का स्क्वायर कितना है सोलह, दोनों को ऐड करो तो कितना आ गया अस्सी आ गया। इसी तरह से नाइन का क्यूब कितना होता है सेवन ट्वेंटी नाइन, और इसमें नाइन का स्क्वायर ऐड करो तो जरा एटी वन, तो nine plus one zero, eight two ten और वन इलेवन, और यहाँ पे कितना आ गया एट वन जीरो, तो यहाँ पे एट वन जीरो है, डी हमारा क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर हो जाएगा। मैंने क्या किया, एक बार फोर का क्यूब किया, फोर का क्यूब कितना हो गया सिक्सटी फोर हो गया, फिर मैंने फोर का स्क्वायर ले लिया, दोनों को ऐड कर दिया, तो यहाँ पे कितना आ गया एट्टी आ गया। अब मैंने क्या किया, नाइन का क्यूब किया, कितना आ गया सेवन ट्वेंटी नाइन, और नाइन का स्क्वायर कितना आ गया एट्टी वन, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा बेटा eight one zero, that will be our correct answer, that will be our correct answer. ठीक है, दूसरा हम किसको कैसे कर सकते हैं, दूसरा इस क्वेश्चन को कैसे कर सकते थे हम, आसानी से कर सकते थे, आसानी से कर सकते थे, एकदम आसानी से। चार का स्क्वायर कितना होता सोलह होता, और सोलह को पांच से गुणा कर दो कितना आ जाएगा अस्सी आ जाएगा। नाइन का स्क्वायर कितना होगा एट्टी वन होगा, और इसको दस से गुणा करेंगे तो भी कितना आ जाएगा आठ सौ दस आ जाएगा। दो तरीके से आप इस क्वेश्चन को बना सकते हो, आपको क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो यहां पे आंसर क्या आ जाएगा आठ सौ दस आ जाएगा। चलेंगे अगले क्वेश्चन पर। हाँ जी, क्वेश्चन नंबर दस, <clears throat> स्मॉल का रिलेशन है, स्मॉल का रिलेशन है साइज से, तो ट्राइंगल का रिलेशन किससे हो जाएगा? हाँ जी, स्मॉल का रिलेशन है साइज से, तो ट्राइंगल का रिलेशन किससे हो जाएगा? शेप से, एरिया से, ट्रिग्नोमेट्री से, ओवल से। तो जल्दी से बता देंगे क्या होगा यहां पे करेक्ट आंसर। शाबाश बच्चा लोग, स्मॉल का रिलेशन है साइज से, तो ट्राइंगल क्या होगा, ट्राइंगल क्या होगा? ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है यार, ये तो एकदम इजी क्वेश्चन है, कतई इजी क्वेश्चन है, इससे इजी क्वेश्चन हो ही नहीं सकता। फरवरी लास्ट में आ जाएगा, फरवरी लास्ट में आपके फॉर्म्स जहां तक मैंने सुना है कि आ सकते हैं, आ सकते हैं CUET के। ठीक है, तो यहां पे देखो स्मॉल क्या है, साइज, साइज कैसा है, स्मॉल है, छोटा साइज है, तो यहां पे ट्राइंगल का किससे रिलेशन हो जाएगा, शेप से। ट्राइंगल क्या है आपका, शेप है, तो करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन ए हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा। A will be our correct answer. Yes very good, शाबाश, बहुत अच्छे। अरे तुम तो बहुत तेज हो यार। ए जो होगा हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। Option A will be our correct answer. Very good, बहुत अच्छे, जबरदस्त, जिंदाबाद, लाजवाब। चलेंगे अगले क्वेश्चन पर। हाँ जी, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, क्वेश्चन नंबर ग्यारह। हाँ जी, चौदह का रिलेशन किससे है, एक सौ चौवालीस से। चौदह का रिलेशन किससे है, एक सौ चौवालीस से। तो बताएंगे, तो बताएंगे यहां पे क्वेश्चन मार्क के प्लेस पे क्या आ जाएगा कि उसका रिलेशन 289 से हो जाए। क्वेश्चन मार्क के प्लेस पे क्या आ जाएगा कि उसका रिलेशन 289 से हो जाए। देखते हैं कितने लोग यहां पे एकदम सही आंसर करते हैं, देखते हैं कितने लोग यहां पे एकदम सही आंसर करेंगे। हाँ जी, चौदह का रिलेशन है एक सौ चौवालीस से, तो यहां पे किसका रिलेशन किससे हो जाएगा, तो यहीं पे देखिए मेरे पास एक आंसर आने लगा है सेवनटीन। कुछ बच्चे ए आंसर कर रहे हैं, ए फॉर एप्पल। वंदना ने बोला है आ, सर नाइनटीन। CUET एस्पायरेंट बोल रहे हैं सर ए होगा। तुषार कमल बोल रहे, तौसीफ कमल बोल रहे हैं सर पंद्रह होगा।
एल पी सेवन ड्राइंग बोल रहे हैं सर पीडीएफ कहाँ मिलेगा? बेटा पीडीएफ जब आप CUET Adda247, आप जब अड्डा 247 की ऐप को इंस्टॉल करोगे तो वहाँ आपको आपको जाना है कहाँ पे, CUET अड्डा पर, वहाँ पे आपके क्लास के नीचे आपको पीडीएफ मिल जाएगा क्लास का, ठीक है, सारे क्वेश्चन आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। तो देखिए यहाँ पे क्या होगा, आप देखो बहुत ईजी क्वेश्चन है, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, बड़ा प्यारा और बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। क्या किया है हमने यहाँ पे, देखो चौदह में से मैंने दो को घटाया, चौदह में से मैंने दो को घटाया, कितना आ गया बारह, और बारह का स्क्वायर कितना हो गया एक सौ चौवालीस हो गया, एक सौ चौवालीस हो गया। अब ये देखो किसका स्क्वायर है, सत्रह का स्क्वायर है, टू एट्टी नाइन किसका होता है, सत्रह का स्क्वायर, यानी कि यहाँ पे क्या होगा नाइनटीन होगा, उन्नीस होगा। जब उन्नीस में से हम दो को घटाएंगे तो कितना आएगा, सत्रह आएगा, और सत्रह का स्क्वायर कितना हो जाएगा, टू एट्टी नाइन हो जाएगा। तो ऑप्शन यहाँ पे क्या आ जाएगा, बी हमारा क्या होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। Option B will be our correct answer. Option B जो होगा हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर। बी से बल्ले बल्ले, बी से बल्ले बल्ले हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। हाँ जी, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बारह, क्वेश्चन नंबर बारह। तो यहां पे क्या होगा हमारा करेक्ट आंसर। शाबाश बच्चा लोग, शाबाश। अब देखिए G J S Y, G J S Y का रिलेशन किससे है, यहां पे इसका रिलेशन है एच वी एम एक्स से, एच वी एम एक्स से। तो बताएंगे, तो बताएंगे टी आर डब्ल्यू डी का वही रिलेशन किससे होगा, टी आर डब्ल्यू डी का वही रिलेशन किससे हो जाएगा, जल्दी से बता देंगे क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर। शाबाश बच्चा लोग, शाबाश। यस, बी से बेटा रन्नो बी एच यू तो है ही, आज बल्ले बल्ले भी कर लेते हैं, भंगड़ा पा लेते हैं थोड़ा सा क्लास में, ठीक है। तो देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पे सही आंसर करते हैं, कितने बच्चे यहाँ पे सही आंसर करेंगे। देखो G J S Y, G J S Y का रिलेशन किससे है, एच वी एम एक्स से, एच वी एम एक्स से। तो यहां पे आपसे पूछा गया है टी आर डब्ल्यू डी का वही रिलेशन किससे हो जाएगा, टी आर डब्ल्यू डी का वही रिलेशन किससे हो जाएगा। अब देखो बड़ा टेढ़ा सा क्वेश्चन है, बड़ा टेढ़ा सा क्वेश्चन है। चलिए यहां पे आंसर आने लगा है, क्या आंसर आ रहा है, ए आ रहा है, यू जेड यू सी। अब देखो जी जे एस वाई का रिलेशन किससे है, एच वी एम और एक्स से। अब दिमाग लगाओ, देखो प्लेस वैल्यू रख दो, सात दस उन्नीस और यहाँ पे पच्चीस, यहाँ पे कितना है आठ, यहाँ पे बाईस, यहाँ पे कितना आ रहा है तेरह और यहाँ पे कितना आ रहा है बेटा आपका चौबीस। तो यहाँ पे तो सीधा सीधा माइनस वन किया है, यहाँ पे सीधा सीधा हमने क्या किया प्लस वन। अब देखो उन्नीस में तीन जोड़ा तो कितना आ गया बाईस आ गया, और जे में तीन जोड़ा तो कितना आ गया तेरह आ गया। तो बीच वाले को क्रॉस में कर दिया, पहले वाले में प्लस वन, लास्ट वाले में क्या कर दिया माइनस वन कर दिया, ठीक है। इसी तरह से देखो यहाँ पे टी प्लस वन क्या होगा, टी प्लस वन क्या होगा यू हो जाएगा, ठीक है, और डी माइनस वन क्या हो जाएगा सी हो जाएगा, ठीक है। W प्लस थ्री कितना होगा, तेईस में तीन जोड़ोगे छब्बीस पे क्या आ जाएगा जेड आ जाएगा, और आर में जब तीन जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा यू आ जाएगा, यू जेड यू सी। ऐसा कौन सा ऑप्शन है हमारा ए, तो ऑप्शन ए जो होगा बच्चा लोग यहाँ पे क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर हो जाएगा।
यहां पे क्या हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर ए आ जाएगा। देख लो, बहुत शानदार क्वेश्चन है, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। क्या किया है यहाँ पे, G plus one H, Y minus one X और एस प्लस थ्री वी और जे प्लस थ्री वी, बीच में क्रॉस में कर रहे हैं, बीच में क्या कर रहा है, क्रॉस में कर रहा है, लेकिन आजू बाजू वाले को क्या कर रहा है, प्लस वन और माइनस वन कर रहा है, आजू वाले को क्या कर रहा है, आजू बाजू वाले को प्लस वन और माइनस वन कर दे रहा है। क्लियर हुआ बच्चा लोग, क्लियर हुआ? क्यों भैया धनिया पुदीना क्लियर हो गया तुम्हें? हाँ जी ले लो पुदीना, क्लियर हो गया तुम्हें? चलिए आगे चलते हैं, आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। हाँ जी, प्रश्न संख्या तेरह के लिए हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? प्रश्न संख्या तेरह के लिए, हाँ जी, पच्चीस का रिलेशन है पांच सौ छिहत्तर से, twenty five is related to five seventy six. तो बताएंगे बच्चा लोग यहां पे, यहां पे एक सौ उनहत्तर के साथ में किसका रिलेशन हो जाएगा? ट्वेंटी फाइव का रिलेशन है फाइव सेवेंटी सिक्स से, तो यहां पे बता देंगे कि वन सिक्सटी नाइन का वही रिलेशन किससे हो जाएगा, जल्दी से बताएंगे क्या होगा यहां पे हमारा करेक्ट आंसर। शाबाश बच्चा लोग, लेट्स सी आप में से कितने लोग यहाँ पे एकदम सही और सटीक और करेक्ट आंसर करते हैं। मैं देखना चाहता हूं कि कितने बच्चे यहाँ पे एकदम सही आंसर कर देंगे। चलिए वेरी गुड, बहुत अच्छे बच्चा लोग। फोर्टीन, फिफ्टीन, अनुष्का कश्यप का आंसर फिफ्टीन आया। क्वेश्चन नंबर तेरह क्या होगा? तेरह क्या होगा कालिया? क्वेश्चन नंबर तेरह का भी वही होगा जो मंजूर है खुदा होगा, डोंट वरी। सी आंसर आ रहा है हमारे पास, सी आंसर आ रहा है फोर्टीन फोर्टीन फोर्टीन। तो सभी बच्चे लोग आंसर कर रहे हैं यहाँ पे C fourteen fourteen fourteen. Let's check this one, let's check this one. यहाँ पे देखिए, अगर मैं पच्चीस में से एक को घटा दूं, पच्चीस में से एक को घटाया तो चौबीस आ गया, और चौबीस का स्क्वायर कितना होता है, पाँच सौ छिहत्तर हो जाता है। चौबीस का स्क्वायर कितना हो जाता है, पाँच सौ छिहत्तर। तो बेटा ये किसका स्क्वायर है, तेरह का स्क्वायर है, तेरह का स्क्वायर है, यानी कि मुझे किसमें से एक घटाना पड़ेगा। जब मैं चौदह में से एक घटाऊंगा तो यहाँ पे तेरह का स्क्वायर आ जाएगा, यानी कि आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन सी, ऑप्शन सी। क्यों धनिया पुदीना, आंसर हमारा क्या आ जाएगा, ऑप्शन सी आ जाएगा। तो यहां पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। fourteen will be our correct answer, fourteen will be our correct answer. तो मेरे प्यारे लाडले बच्चों, जितने बच्चों ने आंसर किया है तेरह का, सॉरी सी, उन सभी का आंसर क्या है, एकदम करेक्ट। चलेंगे अगले क्वेश्चन पर। हाँ जी, आंख का संबंध है मोतियाबिंद से, यानी कि eyes related to cataract, eyes related to cataract, तो स्किन का रिलेशन किससे हो जाएगा? अब ये क्वेश्चन मैं सुबह की यूट्यूब वाली क्लास में करा चुका हूं, ये सेम क्वेश्चन मैं सुबह की यूट्यूब वाली क्लास में करा चुका हूं। तो देखते हैं कितने लोग यहां पे सही आंसर कर देंगे। Diabetes, eczema, malaria and elephantiasis, क्या होगा यहां पे correct answer? Let's see, let's see क्या होगा यहां पे करेक्ट आंसर।
नौसीन बोल रहे हैं सर को धनिया पुदीना पसंद आ गया। अरे भैया, अरे भैया कैसी बात कर दी भैया, मेरे मुंह से निकल गई। चलो जल्दी से करेंगे, क्या होगा करेक्ट आंसर। अब देखो ये तो एकदम इजी पीजी क्वेश्चन है, एकदम इजी पीजी क्वेश्चन। अब देखो स्किन का, स्किन का देखो आईज का रिलेशन किससे, कैटरेक्ट से। आ मोतियाबिंद का क्या होता है, आंख में मोतियाबिंद हो जाता है, लोगों को काला काला घेरा बन जाता है आंखों में, ठीक है। तो स्किन का रिलेशन किससे हो जाएगा, एक्जिमा से हो जाएगा। किससे हो जाएगा, एक्जिमा। एक्जिमा कैसी बीमारी होती है बेटा, अगर कहीं पे आपको बॉडी पे चोट लग गया तो वहां पे अगर आपको घाव हो गया तो उस घाव से जो भी आपका लिक्विड निकलेगा जो बॉडी के किसी भी पार्ट पे लगेगा वहां पे दूसरा घाव बन जाएगा, वहीं पे दूसरा घाव लग बन जाएगा, वो घाव बढ़ता चला जाएगा, वो होता है एक्जिमा। और एक्जिमा का इंडिया के अंदर अभी तक कोई भी क्योर नहीं है, कोई भी इलाज नहीं है। तो एक्जिमा जो होगा यहाँ पे क्या होगा, करेक्ट आंसर। चलेंगे क्वेश्चन नंबर 15 पर। तो पांडुचेरी का, पुडुचेरी का रिलेशन है यूनियन टेरिटरी से, तो स्टेट यहाँ पे आपको गिवन है, यहाँ पे क्या आ जाएगा, कोलकाता, भूटान, चंडीगढ़ एंड कर्नाटका, क्या हो जाएगा यहाँ पे करेक्ट आंसर। लेट्स सी कितने लोग यहाँ पे आप में से करेक्ट आंसर करते हैं, देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पे सही आंसर कर देंगे। यस, क्या होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर, क्या होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर। शाबाश बच्चा लोग। तो देखिए पुडुचेरी, जिसको हम क्या बोलते हैं, पांडुचेरी भी बोलते हैं, जिसको आप प्यार से क्या बोल देते हो, पांडुचेरी का रिलेशन है यूनियन टेरिटरी से। तो कितनी यूटी हैं, सबसे पहले कमेंट में बताएंगे कितनी यूनियन टेरिटरीज हैं इंडिया के अंदर। हाँ जी, जल्दी से बताएंगे कितनी यूटी है इंडिया के अंदर, यूनियन टेरिटरी कितनी है इंडिया के अंदर। जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर आ जाना चाहिए, देखो देरी नहीं होनी चाहिए, गोली की रफ्तार से आंसर आना चाहिए, कितनी यूटीज हैं इंडिया के अंदर। शाबाश बच्चा लोग, कितनी यूटी है इंडिया के अंदर, नाइन, नाइन, एट या नाइन, एट या नाइन। अब देखो यहां पे लड़ाई होगी एट और नाइन की, यहां पे लड़ाई होगी एट और नाइन की। शाबाश मेरे लाडलो, एट यूनिट आपकी जो यूटी है वो कितने हैं, एट है, eight, eight UTs are there, eight, eight हैं। देखो कुछ तो सात भी कर रहे हैं, बहती गंगा में हाथ धो रहे हैं सात वाले, सात वाले बहती गंगा में हाथ धो रहे हैं। तो यहाँ पे स्टेट का रिलेशन किससे हो जाएगा, कर्नाटका से। कर्नाटका से क्या हो जाएगा, स्टेट का रिलेशन हो जाएगा, कर्नाटका से रिलेशन क्या हो जाएगा, स्टेट का। चलेंगे क्वेश्चन नंबर 16 पर। हाँ जी, 11 का रिलेशन किससे है, 11 का रिलेशन है 1452 से, तो बताएंगे, तो बताएंगे 10 का वही रिलेशन किससे हो जाएगा, 10 का वही रिलेशन किससे हो जाएगा। चलिए बताएंगे क्या होगा यहां पे हमारा करेक्ट आंसर, क्या होगा यहां पे करेक्ट आंसर।
बेटा कर्नाटका स्टेट है ना, कर्नाटका स्टेट है नाज बेगम, इसलिए वहां पे कर्नाटका आंसर आ गया, इसलिए हमारा जो आंसर आया क्या निकल के आया, कर्नाटका आ गया। चलिए जल्दी से करेंगे, क्या होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर। शाबाश, वंदना का आंसर आ चुका है 1100, वंदना का आंसर आ चुका है यहाँ पे 1100। सो देखते हैं क्या होगा यहाँ पे आप सभी का करेक्ट आंसर। यस एवरीवन, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, डी 1100, 1100। सभी बच्चों का जो आंसर आ रहा है क्या आ रहा है, 1100 आ रहा है। सभी बच्चे जो आंसर कर रहे हैं क्या कर रहे हैं, 1100 कर रहे हैं यहाँ पे, 1100। चलिए देखते हैं। अब देखो 11 का क्यूब कितना होता है बेटा, 11 का क्यूब कितना होता है, 1331, 1331, ठीक है। और उसको जब मैं, उसको जब मैं 11 का स्क्वायर ऐड कर दूंगा, यानी कि यहाँ पे 121 मैंने ऐड, ऐड कर दिया तो कितना आ गया, 1452 आ गया, ठीक है। तो 10 का क्यूब कितना होगा, 1000 आएगा, कितना आएगा, 1000 आएगा। तो 10 का स्क्वायर कितना होता है, 100 होता है, 100। तो इनको ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा, 1100 आपका आ जाएगा। तो ऑप्शन डी जो होगा हमारा क्या हो जाएगा, correct answer. Option D will be our correct answer. Very good, बहुत अच्छे, शाबाश। चलेंगे क्वेश्चन नंबर 17 पर। क्वेश्चन नंबर 17, क्वेश्चन नंबर 17 का करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा। वेरी गुड, बहुत अच्छे, जबरदस्त, जिंदाबाद, शाबाश। क्या होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर? देखिए Q R Y U, Q R Y U का रिलेशन है किससे, यहाँ पे किससे है, टी ओ बी एस से, टी ओ बी एस से। तो बताएंगे, तो बताएंगे यहाँ पे क्वेश्चन मार्क के साथ में किसका रिलेशन होगा, एफ जी टी एन से, एफ जी टी एन से वही रिलेशन किसका होगा। यस एवरीवन, क्या होगा यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर? कृतिका बोल रहे हैं टाइम लग गया, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं बेटा, सीखो सीखो सीखो। हाँ जी, क्यू आर why you से रिलेशन है टी ओ बी एस का, तो एफ जी टी एन से वही कौन सा रिलेशन होगा, सेम में कौन सा रिलेशन हो जाएगा, सेम में कौन सा रिलेशन हो जाएगा। चलिए क्या होगा correct answer? Yes everyone, A. चलिए कोमल राजपूत का आंसर आ रहा है ए, अनीता यादव का आंसर आ रहा है ए, अरबाज खान क्या बोल रहे हैं सर, सात होगा यूटी क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख एक हो गए हैं। ठीक है, okay, I will check it, I will check it, don't worry, don't worry, I will check it for sure, I will check it. Yes everyone, क्या होगा यहां पे हमारा करेक्ट आंसर? शाबाश, चलो फटाफट से सबके आंसर आने चाहिए। 123 स्टूडेंट हैं, लाइक सिर्फ 62 बच्चों ने क्लास को किया है, बहुत नाइंसाफी है रे ठाकुर, बहुत नाइंसाफी है। तो देखो 17, 18, 25 और 21, यहां पे कितना है 20, 15, 2 और 19। तो देखते हैं 17 से 20 पे गए, क्या किया, प्लस थ्री किया, 18 से 15 पे गए यानी कि माइनस थ्री कर दिया, 25 से 2 पे चले गए यानी कि प्लस थ्री कर दिया, और 21 से 19 पे आ गए, यहाँ पे हमने क्या कर दिया है, 21 से 19 पे आ गए यानी कि माइनस टू कर दिया, माइनस टू कर दिया, ठीक है, माइनस टू कर दिया। माइनस टू क्यों हो रहा है, ये वी होना चाहिए ना यार, ये वी होना चाहिए, ये यू नहीं है वी है, ये क्वेश्चन में यू नहीं है वी होना चाहिए, क्योंकि यू का नंबर होता है 21 और यहाँ पे माइनस टू करेंगे तब जाके हमारा आएगा, ये वी होना चाहिए, यू नहीं है ये वी है। क्वेश्चन में यहाँ पे करेक्ट करो इसको, वी होना चाहिए, ये वी, क्योंकि पैटर्न जो बनेगा वो क्या बनेगा, प्लस थ्री माइनस थ्री और प्लस थ्री माइनस थ्री का, तो ये वी होना चाहिए हमारा, वी होना चाहिए, क्योंकि वी का नंबर 22 होगा तभी तो 19 आएगा माइनस थ्री करने पर, ठीक है। तो यहाँ पे चलेंगे I D W के, यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, अब आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा देखते हैं। तो देखिए सी में हम क्या करेंगे, प्लस थ्री करेंगे, सी में प्लस थ्री करेंगे तो एफ आएगा, सी में प्लस थ्री करेंगे तो क्या आएगा, एफ आएगा। इसी तरह से अब मैं क्या करूंगा, जे में से जब मैं माइनस थ्री करूंगा तो कितना आएगा, जी आएगा। और फिर देखिए क्यू में जब हम करेंगे प्लस थ्री, क्यू में प्लस थ्री करेंगे तो क्या आएगा, टी आएगा। और के में हम कर, सॉरी क्यू में हम माइनस थ्री करेंगे तो एन आएगा, ठीक है। तो प्लस थ्री माइनस थ्री का हमारा क्या चल रहा है, रिलेशन चल रहा है यहाँ पे, तो जे क्यू क्यू एफ और सॉरी सी जे क्यू क्यू, ऐसा कौन सा है, ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा, C J Q Q, that will be our correct answer, C J Q Q. ये देखो क्वेश्चन को करेक्ट कर लो, ये क्यू आर why we है, why we है ना कि यू है, ठीक है। यहाँ क्वेश्चन में मिस्टेक था, तो क्योंकि यहाँ पे पैटर्न क्या चल रहा है, plus three minus three plus three minus three, that is our correct answer, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, आगे अगला क्वेश्चन, हाँ जी अगला क्वेश्चन, चलिए आंसर करेंगे। सर आपके हुडी के बैक पर क्या लिखा है? बेटा मेरे हुडी के बैक पे लिखा हुआ है अड्डा 24/7, अड्डा 24/7 ये लिखा हुआ है, और क्या लिखा हुआ है? कृतिका बोल रहे हैं सर इस टाइप के क्वेश्चन में ज़्यादा टाइम लग जाता है, एग्जाम में ज़्यादा टाइम ना लगे सर, इसके लिए क्या करें बेटा? इसके लिए कृतिका आपको लेटर्स का प्लेस वैल्यू याद होना चाहिए बेटा। कृतिका अगर आपको बेटा अगर यू लिखा होता तो माइनस टू करना पड़ता, और माइनस टू वाला ऑप्शन में था नहीं, तभी तो मैंने उसको करेक्ट किया, धनिया पुदीना, ठीक है, तभी उसको हमने करेक्ट किया है। वहां पे यू नहीं आएगा, क्या आना था हमारा, वी आना था। चलेंगे अगले क्वेश्चन पर। हाँ जी, मोबाइल का रिलेशन किससे है? टेलीकम्युनिकेशन से। मोबाइल का रिलेशन किससे है? टेलीकम्युनिकेशन से। तो ट्रांसपोर्टेशन से किसका रिलेशन हो जाएगा? पेट्रोल का, ट्रेन का, डीजल का, पोस्ट कार्ड का। अब देखो काफी घुमाने वाला क्वेश्चन है, काफी घुमाने वाला क्वेश्चन है। तो देखो अब देखो यहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन के लिए क्या यूज कर रहे हैं, यहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन के लिए क्या यूज करते हैं हम लोग, ट्रेन को यूज करेंगे, ट्रेन को, ट्रेन को। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका, ट्रेन आ जाएगा कि यातायात के अवगमन के लिए हम किसको यूज करेंगे, ट्रेन को यूज करेंगे ट्रांसपोर्टेशन के लिए। मोबाइल का यूज क्या है, आजकल तुम सबके पास में मोबाइल है तो तुमसे ज़्यादा अच्छे से किसको पता होगा कि मोबाइल का यूज़ क्या है। ठीक है बच्चा लोग, आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। Question number 19, question number 19, question number 19 आप सभी के सामने आ चुका है। यस एवरीवन, यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा? <coughs> आप देखिए A S K L J, A S K L J का रिलेशन किससे है? इसका रिलेशन किससे है? C V O Q P, C V O Q P से है। तो आपको बताना है यहाँ पे डब्ल्यू ओ I D N का रिलेशन किससे होगा, डब्ल्यू ओ I D N का वही रिलेशन किससे हो जाएगा। शाबाश बच्चा लोग, क्या होगा यहाँ पे correct answer? A S K L J का रिलेशन है C V O Q P से, तो बताएंगे डब्ल्यू ओ I D N का वही रिलेशन किससे हो जाएगा। शाबाश। अबे ये तो बहुत इजी था बे, इसमें भी गलती करोगे। चलिए ए एस के एल जे का रिलेशन है C V O Q P से, तो डब्ल्यू ओ I D N का रिलेशन किससे हो जाएगा? देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पे सही आंसर करते हैं, देखते हैं आप में से कितने लोग यहाँ पे सही आंसर करते हैं। Let's see. PUBG का नया वर्जन पता नहीं कब आएगा, और ज्यादा पबजी खेलोगे तो बेटा हो जाएगी कब्जी। चलो देखते हैं, वन, नाइनटीन, इलेवन, ट्वेल्व और टेन। यहाँ पे देखिए थ्री, ट्वेंटी टू, फिफ्टीन, सेवनटीन और यहाँ पे कितना हो रहा है सिक्सटीन। देखते हैं क्या पैटर्न चल रहा है। तो एक से हम तीन पे गए, क्या कर रहे हैं, प्लस टू कर रहे हैं। उन्नीस से हम बाईस पे गए, क्या कर रहे हैं, प्लस थ्री कर रहे हैं। और ग्यारह से हम पंद्रह पे चले गए, प्लस फोर कर रहे हैं। बारह से हम सत्रह पे चले गए यानी कि प्लस फाइव कर रहे हैं। और दस से हम सोलह पे चले गए यानी कि प्लस सिक्स कर रहे हैं। तो पैटर्न क्या चल रहा है, plus two, plus three, plus four, plus five, plus six. तो यहाँ पे भी वही कर दीजिए। डब्ल्यू प्लस थ्री कितना होगा, जेड हो जाएगा। सॉरी डब्ल्यू में पहले प्लस टू करेंगे, प्लस टू, सॉरी वाई आएगा, वाई, वाई, डब्ल्यू प्लस टू करेंगे वाई आएगा। और ओ प्लस थ्री करेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, आर आ जाएगा, ठीक है। आई प्लस फोर करेंगे तो यहाँ पे एम आ जाएगा, ठीक है। और डी में जब हम पाँच जोड़ेंगे, डी में जब हम पाँच जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, आई आ जाएगा। और यहाँ पे एन में जब छः जोड़ेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, टी आ जाएगा, टी। तो Y R M I T, Y R M I T. तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा। Option A will be our correct answer. A जो होगा हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है बच्चा लोग, ठीक है बच्चा लोग। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा हमारा, ए हो जाएगा। Option A will be our correct answer. Option A जो होगा करेक्ट आंसर हो जाएगा। Plus two, plus three, plus four, plus five, plus six, ये हमारा पैटर्न चल रहा है। सिंपल सा क्वेश्चन था, चलेंगे आगे। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। हाँ जी, स्नेक का रिलेशन है रेप्टाइल से, स्नेक का रिलेशन है किससे, रेप्टाइल से। तो बताएंगे टोड का वही रिलेशन किससे होगा, टोड का वही रिलेशन किससे होगा। If snake is related to reptile then toad is related to which. हाँ जी, स्नेक आपका रेप्टाइल है तो टोड क्या होगा।
गौरी गंगोत्री बोल रहे हैं सर ब्लड रिलेशन में बहुत टाइम लगता है। ठीक है बेटा, मैं ब्लड रिलेशन के ऊपर एक स्पेशल सेशन लेके आ जाऊंगा आप लोगों के लिए। जिन जिन बच्चों को ब्लड रिलेशन में प्रॉब्लम हो रहा है उन सभी के लिए मैं ब्लड रिलेशन के ऊपर एक अलग से सेशन लेके आ जाऊंगा। टेंशन नक्को, टेंशन नक्को, बिल्कुल टेंशन मत लो, परेशान मत हो। अभी तो आपके एग्जाम में बहुत समय है, तब तक तो तुम्हें रीजनिंग में क्या बना दिया जाएगा, चीता पैंथर सब बना दिया जाएगा, डोंट वरी। तो देखते हैं यहाँ पे, हाँ यस, स्नेक क्या है, रेप्टाइल है। तो टोड क्या होगा, टोड क्या होता है यहाँ पे, टोड जो होता है क्या होता है हमारा, एम्फीबियन होता है। टोड क्या होगा हमारा, एम्फीबियन यानी कि उभयचर हो जाएगा। टोड क्या होगा हमारा, एम्फीबियन होता है। तो ऑप्शन बी हमारा क्या होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। स्नेक रेप्टाइल है तो टोड क्या है, एम्फीबियन। एम्फीबियन क्या होते हैं, उभयचर, उभयचर, ठीक है। तो ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर हो गया। चलेंगे 21 पर। हाँ जी, ईयर्स का रिलेशन है पिन्ना से, ईयर्स का रिलेशन है पिन्ना से, तो आइज का रिलेशन किससे होगा, आइज का रिलेशन किससे हो जाएगा। हाँ जी, लिड, विजन, एनविल, कॉर्निया, क्या होगा करेक्ट आंसर। ईयर्स का रिलेशन है पिना से, तो आइज का रिलेशन किससे हो जाएगा, आइज का रिलेशन किससे हो जाएगा। शाबाश शाबाश, क्या होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर। तो यहाँ पे बच्चे आंसर कर रहे हैं, क्या होगा करेक्ट आंसर। देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पे सही आंसर कर देंगे, देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पे सही आंसर कर देंगे। तो यहाँ पे आंसर आ रहा है डी, आंसर क्या आ रहा है, डी आ रहा है, डी आ रहा है, डी आंसर आ रहा है, डी। कुछ बच्चे बी भी बोल रहे हैं, लेकिन देखो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। क्योंकि देखो पिना क्या होता है, पिना क्या होता है, outer part of our ears, outer part of our ears. तो कॉर्निया क्या होगा, ये भी तो बेटा हमारी आउटसाइड की लेयर होती है जो प्रोटेक्ट करती है हमारी आईज को, तो ये भी हमारी आउटसाइड की लेयर होगी। कॉर्निया हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर। चलेंगे क्वेश्चन नंबर 22 पर। 9 का रिलेशन है 504 से, 9 का रिलेशन है 504 से, तो 11 का रिलेशन बताएंगे किसके साथ होगा, 11 का रिलेशन बता देंगे किसके साथ हो जाएगा। यस वेरी गुड बेटा लोग। अब देखो ये तो सेम पैटर्न पे ही क्वेश्चन चल रहे हैं। यस, 9 का रिलेशन किससे, 504 से, तो 11 का वही रिलेशन किससे हो जाएगा, तो 11 का वही रिलेशन किससे हो जाएगा। अब देखो इजी क्वेश्चन है बट थोड़ा सा ट्रिकी है, इजी है बट ट्रिकी है, ठीक है। यहां पे क्या होगा करेक्ट आंसर, वंश शर्मा बोल रहे हैं सर आप पूरे रीजनिंग का सेशन ले आओ, मेरे एक क्वेश्चन में दो मिनट लग रहे हैं। अबे तुम्हें तो मैं इतना पीटूंगा ना, तुमको मजे लेने में ज़्यादा मजा आता है कि यहाँ पे आके पूरा रीजनिंग पढ़ के बैठे और फिर भी फालतू की बातें कर रहे हो, ऐसे अच्छा नहीं लगता है ना। चलिए क्या होगा यहाँ पे आप सभी का करेक्ट आंसर, लेट्स सी यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हम लोगों का। शाबाश शाबाश बच्चा लोग, क्या होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर एवरीवन? देखिए क्या होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर। अब देखो अगर मैं नाइन को एट से मल्टीप्लाई कर दूं, नौ आठ बहत्तर और इसको सात से मल्टीप्लाई कर दूं तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, पाँच सौ चार आ जाएगा। कितना आ जाएगा, पाँच सौ चार। नाइन एट जा सेवेंटी टू और सेवेंटी टू को सेवन से भी मल्टीप्लाई कर दो, सात दूनी चौदह, सात सात उनचास और एक पचास, पाँच सौ चार आ गया। तो यहाँ पे भी क्या करोगे, ग्यारह गुणा में दस, एक सौ दस और इंटू में नौ करेंगे तो कितना आ जाएगा, एक सौ दस को जब नौ से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा बेटा, नाइन नाइनटी आ जाएगा। सी हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। Option C will be our correct answer. Option C जो होगा हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। C will be our correct answer. ठीक है बच्चा लोग, सी जो होगा हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। Option C will be our correct answer. Option C क्या हो जाएगा, हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। यस, चलेंगे अगले क्वेश्चन पर। हाँ जी, क्वेश्चन नंबर 23, क्वेश्चन नंबर 23, पेंसिल का रिलेशन है स्टेशनरी से, पेंसिल का रिलेशन है स्टेशनरी से, तो स्पून का रिलेशन किससे हो जाएगा? पेंसिल का रिलेशन है स्टेशनरी से, तो स्पून का वही रिलेशन किससे हो जाएगा? शाबाश बच्चा लोग। सर मुझे रीजनिंग का एक क्वेश्चन नहीं होता, स्पेशली मिसिंग नंबर और नंबर सीरीज। ठीक है बेटा Ayushi, missing number number series के अगर आपको क्वेश्चन करने हैं ना बेटा, तो यहाँ पे आप डेली मॉर्निंग वाले सेशन में आया करो, वहां पे एकदम अच्छे से बहुत सारे क्वेश्चन कराए जाते हैं ऐसे वाले, वहां पे ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन कराए जाते हैं। शाबाश बच्चा लोग। <clears throat> जी बेटा डाइस भी करवाएंगे सुनिधि, सब करवाएंगे तुमको, सब करवाएंगे। डाइस का, ब्लड रिलेशन का, डायरेक्शन सेंस का, मिसिंग नंबर का, सबका बदला लेगा हनी शर्मा, सबका बदला लेगा हनी शर्मा। ठीक है, टेंशन नक्को, टेंशन नक्को। यहां पे क्या हो जाएगा, हाँ जी, पेंसिल का रिलेशन है स्टेशनरी से, तो स्पून क्या होगा, यूटेंसिल होगा, बर्तन। देखिए स्पून क्या होगा, बर्तन होगा, बर्तन। यूटेंसिल का मतलब हिंदी में क्या होता है, बर्तन। ठीक है, तो करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा, सी आ जाएगा। ये क्वेश्चन भी मैं सुबह के वाईटी सेशन में करा चुका हूं, ये क्वेश्चन भी मैं सुबह के वाईटी सेशन में करा चुका हूं। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 24 पर। क्वेश्चन नंबर 24, एफ डी के एल, हाँ जी, एफ डी के एल का रिलेशन किससे है? यू डब्ल्यू पी ओ से, यू डब्ल्यू पी ओ से। तो बताएंगे, तो बताएंगे एन ए एम ई का वही रिलेशन किससे होगा? एन ए एम ई का वही रिलेशन किससे होगा? जल्दी से बता दो सर, मुझसे रीजनिंग का भी क्वेश्चन नहीं हो रहा था। ठीक है, सारे होंगे भैया, सारे होंगे। हाँ जी ले लो। पुदीना कहाँ गए तुम? अरे पुदीना भैया कहाँ चले गए तुम? अच्छा वंश बोल रहे न छेड़ो हमें, हम सताए हुए हैं। हैं, किसने सता दिया बेटा तुम्हें, किसने सता दिया बताओ, किसने प्रताड़ित किया है तुम लोगों को, जल्दी बताओ। जी बेटा आदित्य, मेरा रियल नेम हनी ही है। अच्छा ठीक है, हाँ जी, क्या होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर, क्या होगा करेक्ट आंसर? यस एवरीवन, क्या हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर? शाबाश बच्चा लोग, शाबाश। यस बॉम्ब एकदम सही बोल रहे हो वंश बेटा, मस्ती नहीं, मस्ती नहीं। अब देखो ये क्या बना, एफ का पूछ, अब अपोजिट क्या हो गया, you future, D का अपोजिट डब्ल्यू, के का अपोजिट पी, कमला पसंद, एल का अपोजिट ओ, लो जी लो। अब देखो एन का अपोजिट क्या होगा, एम होगा, मन होगा। ए का अपोजिट क्या होगा, जेड होगा। एम का अपोजिट क्या होगा, एन होगा। और ई का अपोजिट क्या होगा, वी होगा। तो अपोजिट लेटर का ट्रिक चल रहा है, क्या चल रहा है, अपोजिट लेटर का ट्रिक चल रहा है। M Z N V, option A will be our correct answer. Option A क्या हो जाएगा यहाँ पे, करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलेंगे अगले क्वेश्चन पर। हाँ जी, question number twenty five, question number twenty five, doctor का रिलेशन है, डॉक्टर का रिलेशन किससे है, डॉक्टर का रिलेशन किससे है, A L Z Q L O से, A L Z Q L O से। ठीक है, तो बताएंगे यहाँ पे के आर ओ पी बी से किसका रिलेशन हो जाएगा, के आर ओ पी बी से किसका रिलेशन हो जाएगा, जल्दी से बताएंगे क्या होगा करेक्ट आंसर। शाबाश बच्चा लोग, यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, शाबाश, देखते हैं कितने लोग यहाँ पे सही आंसर करते हैं। यस एवरीवन, साक्षी मीनाक्षी क्या बोल रहे हैं, साक्षी मीनाक्षी आपका नाम है। सर वंश की ब्रेकअप हो गया है। अच्छा वंश का ब्रेकअप हो गया, तुम्हें कैसे पता लगा? ये क्वांट्स बहुत सताया है। अच्छा ठीक है, चलो तो विवेक सर से जाके शिकायत करो कि सर हमें ना छेड़ो, सर आप बहुत पढ़ाते हैं। साक्षी बेटा बहुत पढ़ा रहे हैं तभी तो मेहनत होगी ना। अब साक्षी बोली सर आप बहुत पढ़ाते हैं, तो बहुत पढ़ाएंगे तभी तो मेहनत होगी बेटा, तभी तो आपका सिलेक्शन होगा। जितना पढ़ोगे उतना अपने सपने के करीब पहुंचोगे, सिंपल सी बात है। चलिए अब देखिए यहां पे क्या किया, माइनस थ्री, यहां पे भी क्या किया, माइनस थ्री, सी में से माइनस थ्री किया, टी में से माइनस थ्री किया, ओ में से माइनस थ्री किया, तो आर में से भी क्या कर देंगे, माइनस थ्री कर देंगे। तो ऊपर क्या करते जाओ, ऊपर प्लस थ्री ऐड करते जाओ, यहाँ पे प्लस थ्री क्या आ जाएगा, एन आ जाएगा।
आर प्लस थ्री क्या हो जाएगा बेटा, यू हो जाएगा। ओ प्लस थ्री क्या हो जाएगा बेटा, आर हो जाएगा। और पी प्लस थ्री क्या हो जाएगा बेटा, एस हो जाएगा। और बी में प्लस थ्री करेंगे तो ई हो जाएगा। तो आंसर क्या आएगा, N U R S C, N U R S C, nurse will be our correct answer. Option D जो होगा यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। Option D will be our correct answer. Option D जो हो जाएगा हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। सभी को समझ में आ चुका है, सबको समझ में आ चुका है? हाँ जी बोलो, कोई दुख समस्या तकलीफ नहीं ना, नहीं ना? चलो अब जल्दी से फटाफट से 100 लाइक्स पूरे कर दो क्लास पे। चलो 89 लाइक्स हो चुके हैं, 100 लाइक्स चाहिए अपन को, 100 लाइक्स मांगता। चलिए 112 रेशो 126, तो यहां पे बताएंगे 120 का वही रिलेशन किससे होगा, 120 का वही रिलेशन किससे हो जाएगा। चलिए बताएंगे क्या होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर। शाबाश बच्चा लोग, क्या हो जाएगा यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर। शाबाश शाबाश शाबाश, लेट्स सी क्या हो जाएगा यहाँ पे करेक्ट आंसर। यस बच्चा लोग, 112 का रिलेशन किससे है, 126 से, तो बताएंगे 120 का वही रिलेशन किससे हो जाएगा। 112 का रिलेशन है 126 से, तो यहां पे बताएंगे 120 का वही रिलेशन किससे हो जाएगा। शाबाश बच्चा लोग, क्या होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर। अब देखो ये तो बहुत इजी है, क्या 14 को गुणा किया 8 से, 14 अट्ठा कितना हो गया 112 हो गया, और 14 नम्मा कितना हो गया 126 हो गया। 14 इंटू एट, फोर्टीन एट जा 112 एंड 14 नाइन जा कितना हो जाएगा, 14 नाइन इज अ 126। तो यहाँ पे देखो 15 इंटू एट कितना हो जाएगा 120 हो जाएगा। तो यहाँ पे 15 इंटू नाइन कितना हो जाएगा बच्चा लोग 135 हो जाएगा, 135, 135 will be our correct answer. चलो दो क्वेश्चन आपके होमवर्क है, दो क्वेश्चन आपके होमवर्क है, ये क्वेश्चन आपका होमवर्क है। चलो ये कर ही देते हैं, कर ही देते हैं, इनको क्या होमवर्क देना, जल्दी से कर देते हैं इनको। फाइनेंस का रिलेशन है निर्मला सीतारमन से, तो सुब्रमण्यम जयशंकर का किससे रिलेशन होगा? Social justice and empowerment, external affairs, tribal affairs and home affairs. क्या होगा करेक्ट आंसर, क्या हो जाएगा यहां पे करेक्ट आंसर? शाबाश बच्चा लोग। हाँ जी, फाइनेंस का रिलेशन है निर्मला सीतारमन से, तो सुब्रमण्यम शंकर का वही जयशंकर का रिलेशन किससे हो जाएगा? Social justice and empowerment, external affairs, tribal affairs and home affairs. क्या होगा यहां पे हमारा करेक्ट आंसर? शाबाश बच्चा लोग। यस, लेट्स सी क्या होगा यहां पे करेक्ट आंसर। शाबाश बच्चा लोग।
यस एवरीवन, क्या होगा? B B B B B. External affairs minister कौन है हमारे? जयशंकर, जयशंकर। तो बी जो होगा हमारा क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक्सटर्नल अफेयर्स के मिनिस्टर कौन है? सुब्रमण्यम जयशंकर हैं। और फाइनेंस मिनिस्टर कौन है? Finance minister is Nirmala Sitharaman. And Subrahmanyam Jaishankar कौन है हमारे? एक्सटर्नल अफेयर्स के मिनिस्टर हैं। चलिए, तेरह का रिलेशन है इक्कीस सौ छियानवे से, तेरह का रिलेशन है इक्कीस सौ छियानवे से, तो बता देंगे नाइन का वही रिलेशन किससे हो जाएगा। ये तो एकदम इजी पीजी है, ये तो एकदम इजी पीजी है। क्या होगा हमारा करेक्ट आंसर? मैथ बेटा वंशिका कभी अलविदा नहीं कहेगा। यहां से आगे अगर आप जिस भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करेंगे सब में मैथ आएगा और रीजनिंग आएगा, ठीक है, सभी में आएगा रीजनिंग और मैथ, तो टेंशन नको, टेंशन नको, पढ़ते जाओ पढ़ते जाओ, पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया, ठीक है वंश बेटा, पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया। चलिए क्या होगा यहां पे हमारा करेक्ट आंसर? शाबाश बच्चा लोग, तेरह का रिलेशन किससे है? इक्कीस सौ छियानवे से, तो नौ का वही रिलेशन किससे हो जाएगा? नाइन का वही रिलेशन किससे हो जाएगा? जल्दी से बताएंगे। तो यहां पे देखिए तेरह का जो आपका क्यूब होता है, थर्टीन क्यूब कितना होता है बेटा? टू वन नाइन सेवन, तो यहां से माइनस वन कर दें, टू वन नाइन सिक्स आ जाएगा। तो नाइन का क्यूब कितना होता है? सेवन ट्वेंटी नाइन, नाइन का क्यूब सेवन ट्वेंटी नाइन, तो इसमें से माइनस वन करेंगे तो कितना आ जाएगा? सेवन ट्वेंटी एट आ जाएगा। ऑप्शन ए क्या होगा हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। Option A will be our correct answer. Option A जो होगा हमारा क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर? सात सौ अट्ठाईस, सात सौ अट्ठाईस। अबे सात सौ तीस कहां से आ जाएगा नितेश यादव? क्या कर रहे हो, क्या कर रहे हो नितेश यादव, ऐसे कैसे काम चलेगा? तो यहां पे करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा हमारा? ए आ जाएगा, ए। तो जितने बच्चों ने ए आंसर किया है सभी का आंसर क्या होगा? एकदम सही, सटीक और करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है बच्चा लोग, ठीक है बच्चा लोग, तो यहां पे हमारा करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? ए आ जाएगा। अब देखो जाते जाते मैं फिर से बता रहा हूं, एक बार जाते जाते फिर से बता रहा हूं बेटा लोग, आपके सभी कोर्सेज पे आपको दो दिन के लिए क्या मिल रहा है? भारी डिस्काउंट मिल रहा है, ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट मिल रहा है। यहां पे कितना मिल रहा है? ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट। आपको कोड यूज करना है Y six nine five S. जब आप कोड यूज करेंगे Y six nine five S तो सभी जो कोड आपके जो कोर्सेज है सभी कोर्सेज पे ऑलमोस्ट ट्वेंटी वन परसेंट का आपको डिस्काउंट मिल रहा है। जैसा कि मैं एक आपको बता भी देता हूं लगा के, एक मैं आपको लगा के बता जाता हूं लास्ट टाइम पे, तो जल्दी से जाइए अपनी सीट फिक्स कर लीजिए, अपनी सीट फिक्स कर लीजिए। जो भी कोर्स आपको लेना है, जो भी कोर्स आप लेना चाहते हो, देखो यहाँ पे जो भी कोर्स आपको लेना है, जैसे कि अभी हमें ये वाला कोर्स लेना है, कौन सा वाला कोर्स है ये? आपका CUET का समर्थ बैच, CUET का समर्थ बैच है ये। अगर आपको ये बैच परचेज करना है, अगर आपको ये बैच परचेज करना है तो आपको कहाँ जाना है? अड्डा टू फोर सेवन के स्टोर पे जाकर बाय नाउ पे क्लिक करो। बाय नाउ पे क्लिक करोगे तो एंटर कूपन कोड करोगे क्या? Y six nine five S, Y six nine five S. और जब आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो ये कोड अप्लाई करने के बाद में आपको कितना ऑफ मिल रहा है बेटा, कितना ऑफ मिल रहा है, 21% का ऑफ मिल रहा है। आप लोग देख सकते हो 21% का आपको यहाँ पे ऑफ मिल रहा है, 21% का, ठीक है। तो यहाँ पे पहले जो फीस थी बयालीस सौ निन्यानवे यानी कि तैंतालीस सौ रुपये, अब वो कितनी पड़ रही है, तीन हजार चार सौ उनतालीस रुपये, तीन हजार चार सौ उनतालीस रुपये, ठीक है। तो यहाँ पे आपको मिल रहा है आठ सौ साठ रुपये का ऑफ। तो जल्दी से जाइए अपनी सीट बुक कीजिए और अपने आप को एनरोल कीजिए पेड बैच के अंदर। सो जाइए, आपका कोड क्या है, वाई सिक्स नाइन फाइव एस, ये कोड जाइए बच्चों यूज कीजिए और जल्दी से अपने आप को पेड बैच में रजिस्टर कर लीजिए। So thank you very much, love you all, good night, शुभ रात्रि, जय हिंद, जय भारत। चलिए guys, thank you very much class, thank you very much. जाते जाते जिन बच्चों ने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है, सभी बच्चे क्लास को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। Love you all, love you very much, good night बच्चा लोग, शुभ रात्रि, टेक केयर, स्वीट ड्रीम्स।